Hello and नमस्कार my young friends of class 12 informatics practices. तो CBSE ने सैंपल पेपर यहाँ पे आपको दे दिए हैं और सैंपल पेपर का एनालिसिस हम इस वीडियो में करने वाले हैं। तो पूरा सैंपल पेपर किस तरीके से क्वेश्चंस आए हैं और कौन से टॉपिक से, कौन से चैप्टर से, किस चैप्टर से कितने मार्क्स के क्वेश्चंस कुल मिला करके आए हैं इंक्लूडिंग और इंटरनल चॉइस के साथ, तो इस वीडियो में हम देखेंगे। तो आइए देखते हैं, पूरा सैंपल पेपर एक एनालिसिस मैंने तैयार किया है जो आपको बहुत काम आने वाला है और इसी के बेस पे आपका बोर्ड का पेपर भी बनता है। तो ऑलमोस्ट मिलता जुलता आता है, तो कभी-कभी थोड़ा सा ऊपर नीचे होगा, लेकिन ऑलमोस्ट 90% से भी ज़्यादा अगर हम बात करें तो सैंपल पेपर के आधार पे आपका बोर्ड का पेपर बनेगा। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, पूरा वीडियो देखिए और समझिए, और आपके कुछ डाउट्स क्वेरीज रहते हैं तो कमेंट जरूर कीजिएगा। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं कि इस सैंपल पेपर में क्या-क्या चीज़ें इंक्लूड की गई हैं। तो सबसे पहले please check this question paper contains 37 questions. तो ये सबसे पहली बात है। टोटल क्वेश्चन जो है इस पेपर में, सैंपल पेपर में, वो है 37। इसकी तुलना अगर हम प्रीवियस ईयर के पेपर से, बोर्ड के पेपर से या सैंपल पेपर से करेंगे तो पिछले दो सालों से 35 क्वेश्चंस आते थे, 35 क्वेश्चंस का पेपर बनता था। यहाँ पे दो क्वेश्चंस बढ़ चुके हैं। सेक्शंस की बात करेंगे तो इंटरनल चॉइस तो आपको मिलेगा ही। सेक्शंस की बात करेंगे तो पांच सेक्शंस यहाँ पे रहने वाले हैं और वो पांच सेक्शन हैं A B C D E. Section A यहाँ पे है टोटल 21 क्वेश्चंस। इसकी अगर हम बात करेंगे तो प्रीवियस ईयर वाला जो पैटर्न था उसमें 18 क्वेश्चंस आते थे इंक्लूडिंग दो एसर्शन रीजनिंग। इसमें 21 क्वेश्चन है, इसमें भी दो एसर्शन रीजनिंग इंक्लूडेड है, लेकिन कुछ क्वेश्चंस यहाँ पे बढ़ गए हैं। तो इसमें true false, fill in the blanks और एमसीक्यू ऐसे क्वेश्चंस रहेंगे। सेक्शन बी जो है, सेक्शन बी वो सेवन क्वेश्चंस है, वो same to same previous year के जैसा ही है, 22 टू 28। यहाँ पे सिर्फ क्वेश्चन नंबर चेंज हुए हैं, तो दो मार्क के क्वेश्चन यहाँ पे होंगे और ये क्वेश्चंस जो है वो सेवन क्वेश्चंस रहेंगे। उसके बाद है सेक्शन सी। सेक्शन सी है थ्री मार्क्स क्वेश्चंस जो रहेंगे चार। तो इसमें भी एक थोड़ा बदलाव किया है, क्योंकि अगर हम कंपेयर करेंगे प्रीवियस ईयर का जो बोर्ड का पेपर था या तो सैंपल पेपर था, तो उसके साथ अगर कंपेयर करते हैं हम, तो यहाँ पे ये क्वेश्चन थे दो मार्क, दो क्वेश्चन थे चार मार्क के, यहाँ पे चार क्वेश्चंस हो गए हैं 29 टू 32। और सेक्शन डी जो है, ओके सॉरी, ये तीन मार्क के क्वेश्चन है, तो तीन मार्क के क्वेश्चन थे और ये तीन मार्क के क्वेश्चन पांच थे, ये पांच क्वेश्चन थे जो अभी कर दिए गए हैं चार, तो ये चार क्वेश्चंस कर दिए गए हैं। जो प्रीवियस ईयर वाला था उसमें पांच थे, तीन मार्क के। फिर सेक्शन डी है जो चार मार्क के क्वेश्चन है, तो यहाँ पे दो क्वेश्चन है केस स्टडी टाइप और वो दो ही है, प्रीवियस में भी दो ही थे, पर ये जो था वो लास्ट सेक्शन था, सेक्शन ई था। सेक्शन ई यहाँ पे जो है वो है कंसिस्ट ऑफ थ्री क्वेश्चंस, तो तीन क्वेश्चंस यहाँ पे हैं थर्टी फाइव टू थर्टी सेवन जो पाँच मार्क के होंगे। तो इस तरीके का कुछ सैंपल पेपर आपको देखने को मिलेगा। अब इस पेपर के अंदर कौन सा क्वेश्चन किस चैप्टर से है उसके बात करते हैं। तो चलिए फर्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन वन की। तो क्वेश्चन वन में आप देख सकते हैं कि स्लाइसिंग, एक स्लाइसिंग दिया है, can be extract specific pandas series. तो पांडास सीरीज का है तो ऑब्वियसली ये चैप्टर वन से आएगा। यहाँ पे जो चैप्टर मैंने लिए हैं वो चैप्टर लिए हैं आपके text book informatics practices class twelve Sumita Arora वाला टेक्स्ट बुक जो है अपना, उसके चैप्टर्स मैंने यहाँ पे लिखे हैं। तो उसमें जो चैप्टर जिस नंबर पे है उसके हिसाब से जो नया टेक्स्ट बुक है 2024 एडिशन है मेरे पास, तो उसमें से जो चैप्टर्स है उसके हिसाब से मैंने लिखा है। आपके पास कोई पुराना या कोई और टेक्स्ट बुक है तो उसको कंपेयर जरूर कीजिएगा, लेकिन Sumita Arora टेक्स्ट बुक है जो वेल नोन टेक्स्ट बुक है और यही यूज़ होता है मोस्टली, तो उसके आधार पर मैंने ये किया है। तो चैप्टर और टॉपिक की बात करेंगे इस क्वेश्चन में, तो ये चैप्टर है chapter one Python pandas one, उसके अंदर से आएगा। टॉपिक है एक्सेसिंग सीरीज एलिमेंट्स, तो उससे ये क्वेश्चन निकाला गया है। स्लाइसिंग, तो स्लाइसिंग उसी में आता है तो उससे निकाला गया है। चलिए दूसरा देखते हैं, अब पर्पज ऑफ वेयर क्लॉज। तो वेयर क्लॉज की बात करें तो वेयर क्लॉज सीधा आपका chapter five my SQL SQL revision tour से आया है। तो एसक्यूएल रिवीजन टूर से एक क्वेश्चन है। टॉपिक है सिलेक्ट कमांड, क्योंकि वेयर क्लॉज आप सिलेक्ट कमांड के साथ ही इंक्लूड करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो नेक्स्ट क्वेश्चन है आइडेंटिफाई द नेटवर्किंग डिवाइस. तो नेटवर्किंग डिवाइस की अगर बात करें तो ये हमारे लिए यहाँ पे बन जाता है नेटवर्किंग डिवाइस चैप्टर नाइन, और चैप्टर का नाम है introduction to computer networks, topic रहेगा नेटवर्क डिवाइसेस। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो क्वेश्चन फोर, क्वेश्चन फोर यहाँ पे लिया गया है एसक्यूएल कमांड। तो कौन सा एसक्यूएल कमांड है जो आप डिलीट अ रिलेशन, तो टेबल डिलीट करने के लिए यूज करते हैं। तो एसक्यूएल कमांड बेसिकली चैप्टर फाइव से है, again my SQL SQL revision tour उससे है। टॉपिक है ड्रॉपिंग टेबल्स, तो ड्रॉपिंग टेबल्स का टॉपिक है, उसके आधार पे ये क्वेश्चन बना है। क्वेश्चन फाइव जो है नेक्स्ट क्वेश्चन फाइव में ई वेस्ट पूछा है, तो ई वेस्ट आता है सोसाइटल इंपैक्ट्स में, वो है आपका chapter number eleven societal impacts. और टॉपिक की बात करें तो ई वेस्ट मैनेजमेंट टॉपिक रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कॉलम नेम रिलेटेड है, डेटा फ्रेम रिलेटेड है, column name into data frame. तो ये डेटा फ्रेम है, ऑब्वियसली चैप्टर वन रहेगा पाइथन पांडास वन, और जो टॉपिक है वो है सिलेक्ट और एक्सेस डेटा, इस टॉपिक के आधार पे है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें तो क्वेश्चन सेवन, क्वेश्चन सेवन आपको मिलेगा बाय डिफॉल्ट प्लॉट फंक्शन, तो प्लॉट, प्लॉट फंक्शन मैटप्लॉटलिब, तो इसके ऊपर है chapter number 3 plotting with pyplot. Topic रहेगा क्रिएटिंग लाइन चार्ट्स, तो लाइन चार्ट जो बन रहे हैं उसके आधार पे है कि कैसे लाइन चार्ट्स बनेंगे, वो है क्वेश्चन 7। क्वेश्चन 8 अगर हम देखेंगे तो आपको यहाँ पे नजर आता होगा, ये क्वेश्चन 7 है। क्वेश्चन 8 है हैविंग क्लॉज, तो ग्रुप बाय एंड हैविंग का है ये पार्ट, ये आया है चैप्टर नंबर 7 से, querying using SQL, grouping results group by, तो ये टॉपिक रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन 9। क्वेश्चन 9 जो है वो है Python statement to use import data from CSV, तो इंपोर्ट डेटा फ्रॉम सीएसवी जो है chapter 4 importing exporting data between CSV files and pandas, इस, इससे है। टॉपिक है loading data from CSV to data frame. ये एकमात्र क्वेश्चन है जो इस चैप्टर से आया हुआ है पूरे सैंपल पेपर में, तो एकमात्र क्वेश्चन ये है जो इस चैप्टर से है। चलिए आगे देखते हैं next question, which of the following Python statement. चलिए हो गया प्लेगियरिज्म, तो प्लेगियरिज्म आपको मिलेगा अगेन सोसाइटल इंपैक्ट्स में। सोसाइटल इंपैक्ट्स है चैप्टर 11, इसमें एथिकल इश्यूज ये जो टॉपिक है उससे आएगा, एथिकल, एथिकल इश्यूज से। चलिए नेक्स्ट देखते हैं चैप्टर कौन सा है क्वेश्चन नंबर 11 के लिए। तो क्वेश्चन नंबर 11 जो है वो यहाँ पे है फिल इन द ब्लैंक है, काउंट स्टार फंक्शन की बात की है, तो वो ये हो गया again aggregate function. Aggregate function आपको दिया गया है Sumita Arora के चैप्टर 7 में, क्वेरिंग यूजिंग एसक्यूएल। तो टॉपिक मैं पहले ही आपको बता चुका हूं कि एग्रीगेट फंक्शन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 12, नेटवर्क टोपोलॉजीज की बात है, तो नेटवर्क टोपोलॉजीज अगेन नेटवर्क के रिलेटेड है, जो है chapter 9 introduction to computer networks, topic रहेगा नेटवर्क टोपोलॉजीज। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 13। क्वेश्चन नंबर 13 में अगेन पांडास डेटा फ्रेम सीधा लिख दिया है और टेल फंक्शन है, तो टेल फंक्शन और पांडास डेटा फ्रेम की बात करेंगे तो ऑब्वियसली चैप्टर 1 पाइथन पांडास से है और टॉपिक है ऑपरेशंस ऑन सीरीज ऑब्जेक्ट, तो इसके ऊपर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 14, वो अगेन सोसाइटल इम्पैक्ट्स का यहाँ दिख रहा है, तो सोसाइटल इम्पैक्ट्स ही होगा। चलिए किसके रिलेटेड है देखते हैं। यस, तो साइबर क्राइम, तो साइबर क्राइम भी आपका सोसाइटल इम्पैक्ट्स का पार्ट है, तो ये है चैप्टर 14। टॉपिक यहाँ पे साइबर क्राइम रहेगा, साइबर क्राइम और चैप्टर 11, चैप्टर 11 सोसाइटल इम्पैक्ट से रहेगा। क्वेश्चन नंबर 15 जो है वो अगेन पाइथन पांडास है, क्रिएटिंग सीरीज ऑब्जेक्ट्स, तो ये है कि क्रिएटिंग अ सीरीज लिखा है तो उसी से रहेगा। क्वेश्चन नंबर 16 की बात करें तो क्वेश्चन नंबर 16 है मैच द फॉलोइंग है, इसमें अलग अलग है, तो max, substring, in S T R, order by, तो चारों चीज़ें अलग अलग है, तो कुछ एग्रीगेट फंक्शन है, एक फंक्शन, दो फंक्शन आपको दिए हैं, टेक्स्ट फंक्शन दिए हैं और एक ऑर्डर बाय दिया है, तो ये मिक्स है इसमें चैप्टर 16 में जो है, क्वेश्चन 16 में chapter 6 MySQL function, mix topics है सारे, तो इसमें कोई पर्टिकुलर टॉपिक नहीं है।
इन सभी में पर्टिकुलर टॉपिक दिया है, लेकिन मैच द फॉलोइंग में पर्टिकुलर टॉपिक नहीं है। क्वेश्चन 17 जो दिया है बुलियन इंडेक्सिंग, बुलियन इंडेक्सिंग आपको अगेन मिलेगा chapter 1 Python pandas, topic more on indexing उसके ऊपर है। नेक्स्ट जो है वो है डेटा विजुअलाइजेशन टॉपिक से क्वेश्चन नंबर 18। क्वेश्चन नंबर 18 आपका है matplotlib plot is best suited, तो किसके लिए सबसे ज़्यादा बेस्ट है वो वाला क्वेश्चन है, वो है chapter 3 plotting with pyplot, creating line charts. Again topic है creating line charts. Question number 19, 19 देखते हैं तो 19 है which type of network cover small geographical area. तो अगेन ये नेटवर्किंग, क्योंकि स्मॉल ग्राफिकल एरिया की बात की है। Chapter 9 introduction to computer networks, topic है टाइप्स ऑफ नेटवर्क्स। चलिए क्वेश्चन 20 जो है assertion and reasoning, 20 and 21 आपको मिलेगा एसर्शन एंड रीजनिंग। तो ये एसर्शन रीजनिंग पहला जो पार्ट है add new column and data frame size mutable, तो ये है आपका चैप्टर 1। और ये एसक्यूएल इंसर्ट इनटू कमांड है और एक डीडीएल कमांड है, तो डीडीएल कमांड और उस दोनों की बात की है। चैप्टर 1 पाइथन पांडा से है क्वेश्चन नंबर 20, टॉपिक है add columns into data frame. 21 है chapter 5 my SQL SQL revision tour, inserting data into table. तो ये है 21 क्वेश्चंस 1 मार्क के। ये 1 मार्क के क्वेश्चन टोटल ओवरऑल कौन से चैप्टर से कितने हैं, तो पाइथन पांडास 1 उसमें से 6 क्वेश्चंस इस सेक्शन में है। पाइथन पांडास 2 में से कोई क्वेश्चन नहीं लिया गया। प्लॉटिंग विद पाईप्लॉट के 2 क्वेश्चंस आपको मिलेंगे। चैप्टर 4 से एक क्वेश्चन है। चैप्टर 6 जो है माई एसक्यूएल फंक्शंस उससे एक क्वेश्चन लिया है। चैप्टर 5 यहाँ पे शायद नहीं दिख रहा मुझे, वो मिस हो गया है चैप्टर 5, लेकिन चैप्टर 5 से क्वेश्चन तो है एक दो, चैप्टर 5 से दो, तीन, तीन क्वेश्चन चैप्टर 5 से है जो यहाँ पे मिस हुए हैं एक्चुअली टाइप करते करते। M S, my SQL functions उसमें से आपको एक क्वेश्चन मिलेगा। क्वेरिंग यूजिंग एसक्यूएल 2 रहेंगे। उसके बाद ज्वाइन सेट ऑपरेशन कोई नहीं है। इंट्रोडक्शन टू कंप्यूटर नेटवर्क्स 3 है। तो इस प्रकार से 21 होंगे, देखते हैं 6 और 2 8, 1 9 10 12 और 3 15। और चैप्टर 5 से जो क्वेश्चन है यहाँ पे मिस हुआ है वो भी यहाँ पे मैं ऐड कर दूंगा इसके बाद, और आपको पीडीएफ मिलेगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक मैं देने वाला हूँ, तो उस लिंक में आपको ये सारे मिलेंगे। ओ ओके, एक्चुअली यहाँ पे है माई एसक्यूएल रिवीजन टूर 3 है और सोसाइटल इंपैक्ट्स 3 है, तो ये हो गए। तो इस हिसाब से है तीन तीन क्वेश्चन यहाँ पे नेक्स्ट पेज पे चला गया है एक्चुअली। चलिए नेक्स्ट देखते हैं सेक्शन बी। तो सेक्शन बी के अंदर आएंगे तो ये 2 मार्क के क्वेश्चन है। उसमें सबसे पहला 22 ए बी जो और में पूछा जाता है, ये चैप्टर 1 से है, पाइथन पांडास चैप्टर 1, और ये लाइब्रेरी भी चैप्टर 1 पाइथन पांडास। टॉपिक की बात करेंगे तो टॉपिक सीधा है चैप्टर 1 पाइथन पांडास और टॉपिक है पांडास डेटा स्ट्रक्चर।
इसके ऊपर से लिया गया है दोनों क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें 23 आईपीआर, तो आईपीआर टॉपिक है आपके सोसाइटल इम्पैक्ट्स चैप्टर से, chapter 11 societal impacts ethical issues, तो इसके ऊपर है। चलिए नेक्स्ट जो है क्वेश्चन नंबर 24, 24 है डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम डीबीएमएस, तो डीबीएमएस से है और इसमें जो स्पेसिफिक क्वेश्चन दिया है वो है माईएसक्यूएल फंक्शन का, टेक्स्ट फंक्शन या तो स्ट्रिंग फंक्शन आपको यहाँ पे यूज करना है। जो चैप्टर है chapter 6 MySQL functions, topic रहेगा टेक्स्ट और string functions. Next question, question number 25, internet how it differs from W W W and browser cookies, ये टॉपिक है। तो इस टॉपिक से क्वेश्चन बने हैं, मतलब ये है आपका chapter 10 introduction to internet and web. 1 mark का एक भी क्वेश्चन इस चैप्टर में से इस बार नहीं है सैंपल पेपर में, और topic W W W web browser, तो इस तरीके से भी बनाया है सैंपल पेपर, तो आप जरूर ध्यान में रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका जो है वो इस प्रकार से, पिछले सैंपल पेपर में कुछ क्वेश्चंस डाले थे चैप्टर 10 से, लेकिन इस बार चैप्टर 10 से कोई 1 मार्क का क्वेश्चन नहीं डाला है। चलिए नेक्स्ट जो 26 है प्राइमरी की, तो primary key again chapter 5 MySQL SQL revision tour SQL constraints topic रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है मेंशन टू हेल्थ कंसर्न्स, तो हेल्थ कंसर्न्स रिलेटेड है आपके चैप्टर 11 से, सोसाइटल इंपैक्ट्स टॉपिक है, हेल्थ कंसर्न्स ही नाम है टॉपिक का। और लास्ट क्वेश्चन इस सेक्शन का 28 जो है डेटा फ्रेम का, एक है एरर और दूसरा है आउटपुट के लिए fill in the blanks type question है ये, इसको आपको फिलअप करना है ब्लैंक को। तो ये है, ये आपको लिया गया है चैप्टर नंबर 1 से, पाइथन पांडास 1 और क्रिएटिंग सीरीज डेटा फ्रेम, तो उससे है। तो ये था कुल मिला करके सेक्शन बी। चलिए टोटल क्वेश्चन देखते हैं। तो पाइथन पांडास से 2 क्वेश्चन मैंडेटरी होंगे, 2 और होंगे, तो ऐसे और में भी पूछे गए हैं, तो दोनों मिला करके 4 क्वेश्चन हुए। उसके बाद है माई रिवीजन टूल से एक लिया गया है, माई फंक्शन एक लिया गया है, क्वेरिंग एसक्यूएल नहीं है, ज्वाइन सेट ऑपरेशन नहीं है, कंप्यूटर नेटवर्क से नहीं है, 2 मार्क का क्वेश्चन नहीं है, introduction to internet and web से लिया गया है एक क्वेश्चन, जो और में होगा तो 2 हो गए, और सोसाइटल इंपैक्ट से 2 हो गए। तो इस प्रकार से इस सेक्शन में आपको टोटल 7 क्वेश्चंस मिलेंगे। चलिए बात करते हैं सेक्शन सी की। सेक्शन सी में जो हमारे पास क्वेश्चन है वो है 3 मार्क के। पहला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से, तो इसमें सारे मिक्स हैं, पर ये क्वेश्चन जो लिए गए हैं मिक्स टॉपिक है, लेकिन सोसाइटल इंपैक्ट्स चैप्टर जो है आपका 11 है सोसाइटल इंपैक्ट्स, उससे लिया गया है। ई वेस्ट मैनेजमेंट पूरा टॉपिक मैंने इंक्लूड किया है यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर 30 जो है वो 30 लिया गया है आपके थर्टी नंबर का क्वेश्चन जो है ये पांडा सीरीज और डेटा फ्रेम है अगेन, तो ये चैप्टर वन है, आंख बंद करके हम चैप्टर वन लिख सकते हैं। मोस्टली जो है पाइथन में वो चैप्टर वन से क्वेश्चंस आए हुए हैं सैंपल पेपर में। चलिए थर्टी वन नंबर की बात करें तो ये ए और बी दोनों जो और में है वो भी उसी चैप्टर से है, सेम चैप्टर से। एक क्रिएट सीरीज है, एक क्रिएट डेटा फ्रेम है। नेक्स्ट है थर्टी वन एसक्यूएल स्टेटमेंट लिखना है, इसमें टेबल क्रिएट करने का, दूसरा में इंसर्ट करने का वैल्यू। तो ये है आपका Python revision tour, sorry my SQL revision tour से, और क्रिएट टेबल इंसर्ट रिकॉर्ड्स है टॉपिक। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, थर्टी टू में अगर ए की बात करें या बी की बात करें दोनों ही सेम टाइप के क्वेश्चन है, दो टेबल्स दिए गए हैं जिसमें, तो ये दो टेबल्स आपके जॉइंट्स में आते हैं, तो इसीलिए ये चैप्टर बनेगा आपका। फर्स्ट क्वेरी जो है वो querying using SQL group by query रहेगी ये। नेक्स्ट जो है chapter seven querying using SQL same order by query है। Chapter eight joins and set operation से है थर्ड, ये पार्ट ए में है। और की बात करें तो पहला again querying using SQL group by aggregate functions का पार्ट है। Chapter six my SQL functions है, दूसरा टेक्स्ट स्ट्रिंग फंक्शंस के बेस पे पूछा है। और chapter eight joins and set operations है, और यहाँ पे ज्वाइन से ये टॉपिक लिया गया है। तो इस तरीके से आपको मिलेंगे इसमें क्वेश्चन थर्टी टू में। थर्टी टू क्वेश्चन जो है वो इस तरीके से है, तीन तीन क्वेश्चन मिला करके इसमें इंक्लूड किया गया है। ओवरऑल बात करें जो तीन मार्क के क्वेश्चन है तो पाइथन पांडाज में से अगेन एक ही क्वेश्चन है लेकिन दो बन जाएंगे और में है इसलिए। उसके बाद है पाइथन पांडाज टू अगेन जीरो, इसमें पाईप्लॉट वाला जो चैप्टर है plotting with pyplot chapter three zero. My SQL functions तो एक क्वेश्चन लिया गया है। क्वेरिंग यूजिंग एसक्यूएल में तीन एक एक मार्क के क्वेश्चन आए हैं और को मिला करके। ज्वाइन एंड सेट ऑपरेशंस में भी सेम वैसा है, ऊपर नीचे पार्ट ए में है पार्ट बी में है, तो दो क्वेश्चन है। इंट्रोडक्शन टू कंप्यूटर नेटवर्क्स कोई भी क्वेश्चन यहाँ पे नहीं है, जीरो क्वेश्चन है। Chapter four zero question, chapter five से एक क्वेश्चन है इसमें जो वन मार्क का है। चैप्टर टेन है introduction to internet and web, कोई क्वेश्चन नहीं है। एंड सोसाइटल इंपैक्ट से एक क्वेश्चन है। तो इतने क्वेश्चंस आपको इस पर्टिकुलर सेक्शन में मिलेंगे। सेक्शन डी बात करते हैं तो सेक्शन डी में जो दो क्वेश्चन है वो दो क्वेश्चन, तो एक आपका है ये वाला क्वेश्चन सेक्शन डी में ये, तो ये तो सीधा ही दिख रहा है चैप्टर थ्री से है, बार चार्ट है तो ये चैप्टर थ्री से है। और नेक्स्ट जो है यहाँ पे वो नेक्स्ट है ये माई एसक्यूएल से है, तो ये दोनों चैप्टर कुछ इस प्रकार से रहेंगे। ये plotting with pyplot, bar chart, creating bar chart, पूरा उसका इम्पार्शियल कोड, या तो हम ये बोले कि जो को कोड है वो आपको दिया है आधा, उसको आपको कंप्लीट करना है, तो इनकम्प्लीट कोड को फिल इन द ब्लैंक के रूप में दिया है, उसको कंप्लीट करना है चार मार्क में। फिर जो थर्टी फोर है उसमें पहली query chapter six MySQL functions है और उसका मेन बेस लिया गया है टेक्स्ट और स्ट्रिंग फंक्शन।
सेकंड क्वेश्चन, सेकंड जो है इसमें पार्ट सेकंड 34 का, वो है चैप्टर 7 क्वेरिंग यूजिंग एसक्यूएल से एग्रीगेट फंक्शंस टॉपिक से। नेक्स्ट जो है chapter 6 MySQL functions and chapter 7 querying using SQL, दोनों कंबाइन किए इसमें। Text string function and grouping records, तो ग्रुप बाय भी है और टेक्स्ट स्ट्रिंग फंक्शन भी यूज किया गया है। फोर्थ क्वेश्चन जो है इस 34 का फोर्थ पार्ट, वो लिया है again chapter 7 querying using SQL से, ऑर्डर बाय क्लॉज है इसमें, तो सॉर्टिंग यूज हुआ है। बी की बात करें तो पहला question chapter 6 MySQL function से text string functions, 2 chapter 6 MySQL functions date functions, 3 chapter 5 MySQL SQL revision tour, select between and, तो उसके ऊपर है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है फोर्थ पार्ट ऑफ 34 और में chapter 7 querying using SQL aggregate function से लिए गए। तो इस प्रकार से आपका सेक्शन डी बना है। इसमें जो क्वेश्चंस है तो प्लॉटिंग विद पाईप्लॉट का एक हो गया, उसके बाद MySQL SQL revision tour का एक हो गया, MySQL functions का 3 हो गए, क्वेरिंग यूजिंग एसक्यूएल के 4 है। तो इस प्रकार से ये है। चलिए लास्ट सेक्शन की बात करते हैं, सेक्शन ई जो 5 मार्क के क्वेश्चन है। तो सेक्शन ई में सबसे पहले आपको मिलेगा ये वाला जो कंबाइन दो चैप्टर से पूछा गया है, नेटवर्किंग का क्वेश्चन है, case study based question networking से। तो ये आपको कुल मिला करके दोनों चैप्टर से इंक्लूड किया गया है। एक तो कंप्यूटर नेटवर्क का जो है इंट्रोडक्शन टू कंप्यूटर नेटवर्क्स और internet and web, network device, network types, topology उसके आधार पे। उसके बाद है नेक्स्ट पार्ट इसमें, तो ये है क्वेश्चन नंबर 36 जो पाइथन पांडास से है, डेटा फ्रेम के ऊपर से है ये। तो पूरा topic Python pandas 1 operations on data frame. और लास्ट वाला अगेन 5 क्वेरी दी है, तो 5 क्वेरी में पहला chapter 7 querying using SQL aggregate functions, chapter 6 MySQL functions, chapter 6 MySQL functions, next है chapter 7 querying using SQL, ये भी क्वेरिंग यूजिंग एसक्यूएल। टॉपिक की बात करें तो ये पार्ट 1 एग्रीगेट फंक्शंस का है, part 2 text string function, 2 and 3 both, fourth and 5 both है एग्रीगेट फंक्शंस। तो ये टॉपिक यहाँ पे है। और की बात करें बी में, तो बी में आपको मिलेगा ये चैप्टर 6 MySQL functions, ये सारे MySQL function से है, 4 क्वेश्चन। फंक्शंस अलग अलग है टॉपिक में, न्यूमेरिक फंक्शंस पहले 1 एंड 2, 3 एंड 4 है टेक्स्ट स्ट्रिंग फंक्शंस, उसके बाद जो एक बचता है वो एक है आपका चैप्टर 6 MySQL functions में से अगेन ये सारे फंक्शंस के ही है क्वेरीज, टेक्स्ट स्ट्रिंग फंक्शंस इसमें है। तो कुल मिला करके पाइथन पांडास का एक क्वेश्चन है, MySQL functions के 7 क्वेश्चन है और को मिला करके, क्वेरिंग यूजिंग एसक्यूएल्स के 3 है, कंप्यूटर नेटवर्क के 4 है और introduction to internet and web का एक है। तो ये है आपके question wise analysis sample paper का। अब देखते हैं Chapter wise कितने मार्क्स का कौन सा चैप्टर बन रहा है। तो पाइथन पांडास 1 से क्लियरली 6 क्वेश्चन है आपके 1 मार्क के, 4 क्वेश्चन 2 मार्क के और मिला करके।
तीन मार्क के दो क्वेश्चन है, इसमें भी एक और आ जाएगा, चार मार्क का क्वेश्चन नहीं है। ई सेक्शन में, में पाँच मार्क का क्वेश्चन है, तो कुल मिलाकर के तेरह क्वेश्चन ट्वेंटी फाइव मार्क्स का यहाँ पे बन रहा है। तो ट्वेंटी फाइव मार्क्स का ये है पूरा पाइथन पांडास वन। तो इसमें और भी क्वेश्चन शामिल हैं। पाइथन पांडास से कोई क्वेश्चन इस बार सैंपल पेपर में नहीं आया, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आपके बोर्ड में नहीं आएगा। तो आपको प्रिपेयर जरूर करना है, जो जो टॉपिक है सिलेबस में पाइथन पांडास चैप्टर टू से, तो वो टॉपिक्स आपको करना है। इसके लिए आपको मैं रिफर करूंगा डिलीटेड पार्ट्स का मैंने एक वीडियो बनाया है डिलीटेड का, तो आप देख लीजिए डिलीटेड सिलेबस का, उसमें से पता चलेगा कि टेक्स्ट बुक्स में कौन कौन से आपको टिक करना है जो नहीं है, तो उसमें मैंने बता दिया है। प्लॉटिंग विद पाईप्लॉट, ये है दो मार्क और ये है एक, यहाँ से आएगा, तो ऐसे मिला करके तीन क्वेश्चन है, छः मार्क का रहेगा। Data transfer between CSV file chapter four, जो एकमात्र एक लौता क्वेश्चन यहाँ पे है वन मार्क में। चलिए नेक्स्ट है माई एसक्यूएल रिवीजन टू, जो तीन क्वेश्चन वन मार्क के, एक दो मार्क का, एक तीन मार्क का, एक चार मार्क का, तो कुल मिलाकर के यहाँ पे छः क्वेश्चन है, बारह मार्क का ये चैप्टर रहेगा। माई एसक्यूएल फंक्शंस देखें तो सभी में ऑलमोस्ट क्वेश्चन है, सभी टाइप के क्वेश्चंस में टोटल थर्टीन क्वेश्चन बन रहे हैं और मार्क्स बन रहे हैं सोलह। उसके बाद है क्वेरिंग यूजिंग एसक्यूएल, दो वन मार्क के, तीन क्वेश्चन इसमें एक एक मार्क का यहाँ पे है, मतलब तीन क्वेश्चन है एक एक मार्क का सेक्शन सी में, चार क्वेश्चन है सेक्शन डी में, वो भी एक एक मार्क का रहेगा। ये पार्ट ई जो है उसमें भी तीन क्वेश्चन इस चैप्टर से डाले गए हैं, तो ऐसे कुल मिलाकर के बारह बन रहे हैं, बारह मार्क्स बन रहे हैं। ज्वाइंट सेट ऑपरेशंस का यहाँ पे दो क्वेश्चन है सेक्शन सी में, इंडिविजुअल सिंगल सिंगल ऐसे करके और को मिला करके दो मार्क के क्वेश्चन दिए हैं। इंट्रोडक्शन टू कंप्यूटर नेटवर्क में ये तीन वन मार्क के हैं, चार क्वेश्चन इसमें मिलेंगे आपको सेक्शन ई में पांच मार्क वाले में, टोटल सेवन क्वेश्चन है, seven mark. Introduction to internet and web जो चैप्टर है आपका टेन, उसमें से दो क्वेश्चन है, इसमें और में पूछा गया है तो एक ही माना जाएगा, और एक है पांच मार्क वाले क्वेश्चन में, तो टोटल तीन मार्क का है ये। सोसाइटल इम्पैक्ट्स तीन क्वेश्चन है वन मार्क के, दो क्वेश्चन है दो मार्क के, एक क्वेश्चन है तीन मार्क का, एक क्वेश्चन इसमें है, तो कुल मिलाकर के दस, तो तीन मार्क वाले में एक क्वेश्चन पूछा गया है। तो ये था ओवरऑल आपका चैप्टर का वेटेज। अगर चैप्टर्स की बात करें, सबसे ज़्यादा वेटेज वाले चैप्टर आपको दिख रहे होंगे, सबसे पहले पांडास वन जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जो टेन से प्लस है वो मैं यहाँ पे आपको दिखा रहा हूँ, टेन या टेन से प्लस, ये बारह मार्क का है, ये सोलह मार्क का है माई एसक्यूएल फंक्शंस, ये क्वेरिंग यूजिंग एसक्यूएल बारह मार्क का है। उसके बाद ये वाला चैप्टर सोसाइटल इम्पैक्ट जो दस मार्क के क्वेश्चन सैंपल पेपर में है। तो इनको प्रायोरिटी दीजिए और अच्छे से प्लान कीजिए, इन सभी चैप्टर्स का अच्छे से रिवाइज रिवीजन कीजिए। आपके कुछ क्वेरीज डाउट है तो आप ज़रूर पूछ सकते हैं। इसके लिए मैंने लास्ट मिनट रिवीजन के कुछ वीडियोस बनाए हैं, तो आप उसको ज़रूर रिफर कीजिएगा, उसमें आपको सारी चीज़ें मिलेगी। फिर भी आपके कुछ डाउट्स प्रॉब्लम्स रहते हैं तो हम नई सीरीज लेकर के आएंगे उसके लिए। तो चलिए मिलते हैं आने वाले वीडियो में, जिसमें हम सैम्पल पेपर पूरा एक्सप्लेन करेंगे आपको टॉपिक वाइज, और प्रैक्टिकली भी बताएंगे कि किस तरीके से आंसर लिखा जाता है, और आपको पूरा प्रैक्टिकल करके दिखाएंगे उस पर्टिकुलर टॉपिक और प्रैक्टिकल के क्वेश्चन जो होंगे उसके रिलेटेड। तो चलिए मिलते हैं आने वाले वीडियो में सैम्पल पेपर के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat। Thank you very much for watching.